नमस्का दोस्तों क्या प्राचिन समय में इंसान एक दुसरे को मार को खाते थे हाली में बोईगानिकों ने एक सोद किया है इस सोद में उन्होंने केई चोकाने बाला खुला से किये है बोईगानिकों के मुताबिक इस सोद में एसे सबुत मिले है जिनसे पता चलता है कि इनसान के पुर्वज नर पक्खी रहे होंगे केनिया में 1.45 मिलियोन साल पुराने इनसान के पुर्वज की हड़िया मिली थी सांटिफिक जर्नल में इन हड़ियों पर की गई स्टोडी प्रोकासित की गई है जिसमें केई खुला से किये गए है स्टोडी में पता चला है कि संभा बना है कि इनसान के पुर्वज जिन्दा रहने के लिए एक दुसरे को मार कर खा गए होंगे केन्या में मिली हड़ि में नो जगा काटने की निसान मिली है इसने सुंकेत मिलता है कि मौत से पहले इनसानों के बीच हालात समाइनों नहीं थे इंसानों की पुर्भोजो को लेक और सोद में आमेरिका में इस्थित स्मीट सोनियन नेशनल म्यूजियोम आप नेजिरल हिस्ट्री को सोद करताओं ने केई हैरान करने बले दबे किये है उनका दबा है कि पेरों के हड्यों को पत्थर की अंजरों से चोट पहुंचाई गई है उनका कहना है कि हो सकता है इंसानों की प्रजातियों से जुड़े नर भख्योन का ये सबसे पुराना मामला हो सोद करताओं ब्रेयाना पविबर ने बताया कि पेरों पर देखने वले निसान की जांच की इसमें दो निसान किसी सेर जैसी जानबर और नो निसान किसी इंसानों ने उसका सिकार किया हो बिल्कुल उस तरह कह था अवससों को देखकर लगता है कि पत्थर के हत्यार से उसकी हत्या की गई है भख्याना ने बताया कि नुकसान पहुंचने के निसान पेरों में नीचे की तरफ देखे गए है उन्होंने बताया कि निसान उस स्थान पर था जैनबर के जिस हिस्से का इस्तेमाल खाने में किय जाता है सोद करताओं ने कहा कि आप तोक के मिले प्रोमान से लगता है कि उस समोई पेरों के मांग्स को खाया जाता था शोरीर को स्वास्तों राखने के लिए इसे खाने का चलन था रिपोर्ट में बताया गया है कि सबसे पहले इनसान के नरपक्खी होने के सबुत केन्या में नेरवी संग्राहलोई में पाए गये थे इसके बाद फ्रांस में ला रस काटन की गुफा में मिले अबसेसों से इनसान के नरपक्खी होने के सबुत मिले थे सोद कर्ताओं ने रिपोर्ट में बताया कि 100% प्रुष्टी होने बाकी है कि इनसान नरोपक्खी थे पत्थर के अंजारों से संबद्धित प्रोमाण मिले है उससे ये पता लगाना आसान नहीं है कि इस समय कौन सी प्रजाती इन अंजरों का इस्तेमाल करती थी सोद कर्ताओं का कहना है कि ये भी संबबना है कि इस समय किसी इनसान दरा मारे जाने से पहले उस इनसान पर सेर या चीते जैसी जानबरों ने हामला किया हो पेरो पर पाएगे निसान इसी तरह की कहानी कहते है लेकिन इसकी भी संभावना है कि ये एक प्रजाती दोरा आपने ही किसी आपने की होट्या का मामला हो तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आपको क्या लगता है इंसान पहले नरोपक्खी था या फिर उसके सिकार था इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कॉमेट सेक्शन में जरूर बताएगा अगर आप हमारी चानल में पहली बार आए है तो कुर्पिया इस चानल का जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन में ओल पर किलिक कीजिए मिलते हैं और एक संदर ने वीडियो में बहुत बहुत धन्यवाद